हाय फ्रेंड्स, मैं Pavinder Khari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम है मुनाफ विलाजी की video recommendation. Super vintage game है Adolf Anderssen और इनके सामने खेलने वाले खिलाड़ी हैं एक जर्मन मैथमेटिशियन Jakob Rosanes. तो चलिए शुरू करता हूँ यहाँ इस गेम को। ई फोर के साथ जेकब ने शुरू किया। एंडरसन का रिप्लाई ई फाइव का आया। King's gambit accepted, E takes F four, knight F three, G five, then हुआ एच फोर। ठीक है, जी पॉन आगे पुश होगा, नाइट पर अटैक बना, ये नाइट गया ई फाइव स्क्वायर पर। ये वो समय था जब किंग्स गैम्बिट को काफ़ी स्ट्रांग पोजीशन माना जाता था, लेकिन आज की डेट में तो यूजुअली इसे ड्रॉ ही कंसिडर किया जाता है। यहाँ इस पॉइंट पर क्वीन का ई सेवन स्क्वायर पर आना काफ़ी अच्छा मूव है। उसके बाद पॉन वापस मिल जाता है, बल्कि अच्छी खासी चेक भी आती है। खैर, नाइट आया ई सिक्स स्क्वायर पर, then हुआ बिशप सी फोर और अब ज़रूर यहाँ प्रेशर बन चुका है इस एफ सेवन पॉन पर। तो डी फाइव हुआ, ई टेक्स डी फाइव होने के बाद हुआ बिशप डी सिक्स, ताकि कम से कम ये डी पॉन एक कदम और आगे पुश ना हो। एग्जैक्टली लगता तो यही है। डी फोर नाइट पर डिफेंस हो चुका है, नाइट एच फाइव और यहाँ से ये नाइट कहाँ जाएगा? बिल्कुल ये रुख पर अटैक बनाने के लिए जाएगा। पॉन पर फिलहाल इसी नाइट का डिफेंस चल रहा है। तो बिशप से आई चेक, चेक से बचने के लिए सी पॉन आगे पुश किया गया। D takes C six, B takes C six, knight takes C six, knight takes C six, bishop takes C six check और फॉक लगी है किंग और रुख पर। सॉल्यूशन क्या होना चाहिए? मेरे ख्याल से बिशप का बीच में लगना, ताकि थोड़ा बहुत नुकसान को कम किया जा सके। लेकिन यहाँ किंग एफ एट फ्री में गया, यहाँ पर रुक बिशप टेक्स ए एट। लेकिन ऐसा क्या है जो Adolf Anderssen ने इस रुक सेक्रीफाइस कहूँगा मैं इसे इस समय को एक्सेप्ट कर लिया कि मान लिया कि ठीक है गया तो गया रुक। नाइट जी थ्री, उन्होंने यहाँ पहले वाइट के भी रुक पर अटैक बनाया। यहाँ से ये रुक इंट्यूटिवली मैं कह रहा हूँ कहाँ जाना चाहिए, मेरे ख्याल से जी वन स्क्वायर पर। उसके बाद क्वीन से आएगी चेक, किंग को मूव कर देते हैं। देन काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में ये गेम आगे बढ़ सकती है। क्वीन टेक्स एच फोर भी एक अच्छी ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ डिस्कवर्ड चेक के चांसेस रहेंगे, लेकिन मेरी नज़र में कि मैं कितना ही इस गेम को देखूं, यहाँ पर अगर रुक जी वन स्क्वायर पर आता है तो गेम ड्रॉ रहती है। खैर वाइट ने यहाँ अपने रुक को एच टू स्क्वायर पर लिया। मैं कहता हूँ कि ये थोड़ा गड़बड़ वाला मूव है। पहली बात तो कि क्वीन से आ सकती थी चेक, नहीं आई है, बिशप आया है पहले, या फिर मैं कहूँगा कि बिशप पर अटैक बनाए। बिशप कहाँ गया? D seven D five square पर। देन किंग आया जी सेवन स्क्वायर पर और अब यहाँ रुक से चेक देने की तैयारी है, ये बिल्कुल क्लियर है। फ्रेंड्स यहाँ इस पॉइंट पर किंग को मूव करना शुरू कर देना चाहिए था। मेरे ख्याल से रुक की पोजीशन बहुत ज़्यादा गलत फंसी हुई है।
खैर, यहाँ नाइट सी थ्री, नाइट के सी थ्री स्क्वायर पर आने के बाद रुक से आई चेक, किंग अब गया एफ टू स्क्वायर पर। दिखने में ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, नाइट अच्छा है डेवलप हो गया, लेकिन क्वीन बी सिक्स और क्वीन के बी सिक्स स्क्वायर पर आने के बाद चांसेस कैसे बढ़ते हैं। अगला मूव क्या होने वाला है? अगला मूव होने वाला है बिशप का ई फाइव स्क्वायर पर आना और इस पिंड नाइट का पूरा फायदा उठाने की कोशिश करना। तो क्या किया जाए, नाइट ए फोर, क्वीन पर ही अटैक बनाओ, क्वीन गई ए सिक्स स्क्वायर पर, ये खेला भी गया। नाइट वापस गया सी थ्री स्क्वायर पर, देन बिशप आया C E five, bishop sacrifice आया। फ्रेंड्स नाइट ऑलरेडी डाउन है यहाँ पर ब्लैक, अब बिशप सेक्रीफाइस कर दिया। क्या हो अगर यहाँ डी टेक सी फाइव के ऑप्शन को चुना जाए, गेम कैसे चेकमेट तक पहुंचती है? सबसे पहले तो आएगी क्वीन से चेक, किंग को हटा लेते हैं या बिशप, बिशप को तो लगाना बेवकूफ़ी है, सीधा सीधा चेकमेट हो जाएगी। किंग ई वन स्क्वायर पर ही जाएगा, देन क्वीन से आएगी चेक, किंग को डी टू स्क्वायर पर जाना पड़ेगा, क्वीन ई थ्री चेक, और वो होगी एक मेट। फोर्थ सीक्वेंस होगा सारा यहाँ से। तो जानबूझकर किया गया सेक्रीफाइस है, तो क्या सॉल्यूशन है? Knight E four was the best solution. ये जो नाइट इतनी देर से बैठा हुआ है परेशान करने के लिए, इसको हटाओ यहाँ से। लेकिन पहले खेला गया ए फोर। मुझे ऐसा लगा कि जेकब गेम की पोजीशन को देखते हुए जेकब आउट ऑफ आइडियाज हो चुके हैं, ब्लैंक माइंड उनका इस समय पर, क्योंकि यहाँ पहले खेला गया queen F one check. Friends, क्या इस मूव को आप ढूंढ सकते थे? मुझे लगता नहीं कि ये मूव ढूंढा जा सकने वाला है, बहुत मुश्किल है। कैसे? क्वीन टेक्स एफ वन हुआ, देन बिशप से आई चेक, और अब किंग भागकर वापस जी वन स्क्वायर पर भी नहीं जा सकता, रुक पहले ही कहाँ रखा हुआ है ये आपको नजर आ गया होगा। सॉल्यूशन क्या है? सिर्फ एक बिशप को बीच में लगाना, लेकिन उसके बाद हुआ रुक टेक सी थ्री। अब फ्रेंड्स गेम चेकमेट के कितना नज़दीक पहुंच चुके हैं ये देखने के लिए आप समझ सकते हैं कि अगर मान लेते हैं मैं फॉर वाइट कोई भी मूव चलो कुछ भी, तो उसके बाद रुक ई वन चेक होगा और ये मेट होगी। किंग के भागने के लिए कोई भी रास्ता अवेलेबल नहीं होगा, डिस्कवर्ड चेक तो होगी होगी। खैर फिर भी यहाँ जेकब ने एक चांस लिया अपने किंग को मूव करके जी वन स्क्वायर पर, लेकिन नाइट कहाँ तक असर डाल रहा है ये आपको क्लियर नजर आ रहा है। तो डिस्कवर्ड चेक का सीन बना, पर कैसे? रुक ई वन चेक से, और यहाँ इस मूव के बाद इसे हम कहेंगे चेकमेट। क्यों कहेंगे? क्योंकि क्वीन पिन हो चुकी है, क्वीन भी बीच में नहीं लग पाएगी। वेल फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी गेम थी, मुझे उम्मीद है मुनाफ विला जी ने जो ये गेम बताई आप सभी लोगों को भी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल ChessGuru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.